Good evening everyone, welcome to NS1 classes. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड पुलिस का जो नोटिफिकेशन आया है, ठीक है, तो उसमें फॉर्म को फिलअप कौन लोग कर सकते हैं, क्या क्राइटेरिया है, एज लिमिट कितने क्या है, ठीक है, इसका सिलेबस क्या है, क्या क्या पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो झारखंड पुलिस को जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है, ठीक है। फॉर्म फिलअप अभी नहीं हो रहा है, फॉर्म फिलअप जो है वो 15 तारीख से होना शुरू हो जाएगा, 15 जनवरी से, ठीक है। टोटल पोस्ट कितने हैं तो 4919 पोस्ट हैं। बाकी कंप्लीट डिटेल्स जो है आपको धीरे धीरे आगे करके बताएंगे, ठीक है। इस वीडियो में आपको क्या क्या डिटेल मिलने वाला है तो क्वालिफिकेशन के बारे में बताएंगे, क्या क्वालिफाई कितना क्वालिफिकेशन होना चाहिए इस फॉर्म को फिल करने के लिए, आपकी एज कितनी होनी चाहिए, एज लिमिट क्या है, ठीक है। उसके बाद हाइट कितनी होनी चाहिए, चेस्ट कितनी होनी चाहिए, ठीक है, हमें इस क्वेश्चन एग्जाम पैटर्न क्या होगा, ठीक है, Selection Process क्या है, सिलेबस क्या है, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताई जाएगी, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, झारखंड पुलिस आरक्षी 2024, जो झारखंड पुलिस का जो फॉर्म आया है 2024 का, उसमें टोटल जो पोस्ट है वो 4919 पोस्ट है, ठीक है। क्वालिफिकेशन क्या है तो टेंथ पास, ठीक है, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका क्या होना चाहिए, टेंथ पास होना चाहिए, ठीक है। फॉर्म को फिल करने के लिए आपको सौ रुपए लग रहे हैं, ठीक है, और अगर एस टी एस सी की बात करें तो उसको पचास रुपए लगेंगे, ठीक है। क्लियर है यहाँ पे। अब बात करते हैं एज की, तो अगर हम सिर्फ मेल की बात करते हैं, ठीक है, सिर्फ अगर हम मेल की बात करते हैं तो मेल के लिए जो एज है, ठीक है, जनरल के लिए मतलब you are unreserved और ई डब्ल्यू एस के लिए 18 साल मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम कितना, 25 साल। ओबीसी के लिए 18 से 27 साल, एसटी एससी के लिए 18 से 30 साल, ठीक है। यही अगर हम फीमेल की बात करते हैं, यही अगर हम फीमेल की बात करते हैं तो 18 से 28 साल होना चाहिए, किसके लिए, जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए। लेकिन एसटी एससी के लिए कितना, 18 से 30 साल, ठीक है। ये आपकी का जो है वो एज क्राइटेरिया है और आपको एज रिलैक्सेशन जो है वो पाँच साल का मिलता है सभी में, ठीक है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हैं, आपको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद अब आते हैं हम लोग हाइट के, ठीक है, अब हम लोग आते हैं हाइट पर, ठीक है। हाइट आपको कितनी होनी चाहिए, ठीक है, इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपकी जो हाइट जो है वो 60 सेंटीमीटर होनी चाहिए, 160, 60 नहीं 160 सेंटीमीटर, ठीक है, 160 सेंटीमीटर जो है आपकी हाइट होनी चाहिए अगर आप जनरल हैं या ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं या फिर ओबीसी से हैं, ठीक है। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं या ईडब्ल्यूएस हैं या ओबीसी कैटेगरी के हैं तो अगर, तो आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, 160, ठीक है, 160 सेंटीमीटर। अगर आप एसटी या एससी कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, अगर आप एसटी या एससी कैटेगरी में आते हैं तो आपका जो हाइट है वो 155 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप फीमेल हैं, फीमेल कैटेगरी के लिए, तो फीमेल में कोई भी कैटेगरी हो आपको 148 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, ठीक है। ये तो हो गई हाइट के लिए। अब आते हैं चेस्ट। चेस्ट जो है वो सिर्फ और सिर्फ मेल के लिए है, ठीक है। चेस्ट जो चेस्ट ये सिर्फ मेल के लिए होता है, ठीक है। तो अगर आप जनरल, ईडब्ल्यूएस या ओबीसी से हैं तो इक्यासी सेंटीमीटर और एसटी एससी से हैं तो 79 सेंटीमीटर, ये आपका चेस्ट इतना होना चाहिए, ठीक है। रजिस्ट्रेशन डेट क्या है, तो 15 तारीख से फॉर्म भराना शुरू होगा जनवरी में और 14 तक लास्ट डेट है, ठीक है। लेकिन लास्ट डेट का आप वेट मत करिएगा। पेमेंट का जो लास्ट डेट है, देखिए ये तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है, पेमेंट आप 16 तारीख तक कर सकते हैं। अगर फोटो और सिग्नेचर जो है आप 18 तक भी अपलोड कर सकते हैं। और अगर आपका किसी भी तरह का कोई मतलब फॉर्म फिलअप करने टाइम कुछ गलती हो जाती है, ठीक है, तो करेक्शन के लिए जो है वेबसाइट जो है वो फिर से ओपन होगा 20 तारीख से 22 तारीख तक, ठीक है। 18 तारीख को क्लोज हो जाएगा। उसका करेक्शन के लिए 20, 21, 22 तीन दिन आपको टाइम मिलेगा, इतना दिन आपका साइट खुला रहेगा, ठीक है। लेकिन आप करेक्ट क्या क्या कर सकते हैं, क्या क्या करेक्ट कर सकते हैं, क्या करेक्ट नहीं कर सकते हैं, करेक्शन किस में नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो नेम, ठीक है, नेम, आपका नेम जो हो गया, ठीक है। उसके बाद आपका जो ईमेल आईडी है, ठीक है, name, father's name, mother's name, ये सब में जो है आप करेक्शन नहीं कर सकते, तो इसीलिए अपना नाम, ठीक है, अच्छा सिर्फ नेम बोला गया है, ठीक है, नोटिफिकेशन में सिर्फ क्या बोला गया, नेम बोला गया है, ठीक है, नेम, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद ईमेल, ठीक है, ईमेल और एक मोबाइल नंबर, ठीक है, ये सब चीज़ों को आप करेक्शन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये सब चीज़ें जो है कभी भी गड़बड़ मत करिएगा, नहीं तो फिर करेक्शन नहीं होगा। इसके अलावा भी जितने भी चीज़ें हैं आप उसको करेक्शन कर सकते हैं इस डेट के अंदर, ठीक है। लेकिन name, date of birth, email ID और मोबाइल नंबर ये करेक्शन नहीं होगा, ठीक है, इसीलिए इसको ध्यान से भरेंगे, है ना। चलिए अब बात करते हैं Selection Process की, ठीक है, अब बात करते हैं Selection Process की। तो Selection Process क्या होने वाला है, तो सबसे पहले आपका जो एग्ज़ाम है उसको तीन पार्ट में बांटा गया है, तीन भाग में कैटेगराइज किया गया है। सबसे पहले फिजिकल, पहले आपका फिजिकल होगा, ठीक है। फिजिकल में क्या होगा, पीएसटी और पीईटी दोनों होगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें जो है आपकी हाइट की बात की जाए, तो हाइट के बारे में तो बता ही दिए हैं कि 160 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर किसके लिए, तो यू आर और ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए, ठीक है, ओ बी सी के लिए। और 155 सेंटीमीटर किसके लिए, तो एस टी एस सी के लिए, ठीक है। और ये जो दोनों चीज़ें हम आपको बता रहे हैं ये किसके लिए है, तो मेल कैटेगरी के लिए है, ठीक है। फीमेल के लिए 148 सेंटीमीटर चाहिए था, ठीक है, ये फीमेल के लिए है। अब अगर हम चेस्ट की बात करें तो चेस्ट के लिए सिर्फ और सिर्फ मेल के लिए था इक्यासी सेंटीमीटर, ठीक है, किसके लिए, तो यू आर है ना, उसके बाद ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस, ठीक है, इनके लिए क्या है, तो इक्यासी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए। और एस टी एस सी के लिए कितना, सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर, ठीक है, ये आपका नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, ठीक है, इसमें से बहुत से लोगों को ये पता भी होगा। अब बात करते हैं रनिंग की, ठीक है, रनिंग कितना करना है, तो रनिंग जो है ना वो दस किलोमीटर है, कितना, दस किलोमीटर, कितने देर में, साठ मिनट में, ठीक है, किसके लिए, तो मेल के लिए, ठीक है। फीमेल के लिए अगर बात करें तो पाँच किलोमीटर है, कितना मिनट में, चालीस मिनट में, ठीक है, ये फीमेल के लिए। ये हो गया आपका फिजिकल। अगर ये आप पास करते हैं तो फिर आप आगे बढ़ेंगे मेडिकल में, और मेडिकल में बहुत सारी चीज़ें जो है रूल के हिसाब से चेक होती हैं, जैसे आईज चेक होगा, ठीक है, आपका बॉडी में लेग वगैरह चेक होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये मेडिकल का प्रोसेस है, ये सबका सेम रहता है, ठीक है। तो ये इसके बारे में बात ज़्यादा नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं रिटर्न में। हमारा जो रिटर्न है वो मेन है, ठीक है, क्योंकि मेरिट जो है ना वो रिटर्न से बनती है, मेन जो है वो रिटर्न है, मेन मार्क्स जो हमारा बनता है वो रिटर्न से बनता है, ठीक है। फिजिकल सिर्फ क्वालिफाई करना है, आपको क्वालिफाई करना है, इसका कोई मार्क्स नहीं मिलता है, ठीक है। रिटर्न जो होगा वो आपका ओ एम आर सीट पे होगा, यानी कि ऑफलाइन होगा, ओ एम आर सीट यानी ऑफलाइन मोड, ठीक है। आपका जो रिटर्न होगा वो ऑफलाइन मोड पे होगा, ठीक है। अब हम रिटर्न की अगर हम जब बात कर ही रहे हैं, ठीक है, तो सिलेबस के बारे में भी बात कर लें कि रिटर्न में क्या क्या पढ़ना है हमें, ठीक है। लेकिन उससे पहले बता दें कि जब आपका जो रिटर्न एग्जाम होगा उसमें नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है, नॉर्मलाइजेशन, ठीक है, आपका नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए एग्जाम जो है वो एक दिन में तो होगा नहीं, बहुत सारे शिफ्ट में होंगे, तो उसी को नॉर्मलाइज किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर अब आते हैं हम सिलेबस में, ठीक है, अब क्या करते हैं हम लोग सिलेबस को थोड़ा देखते हैं। तो आपका जो सिलेबस है वो दो पेपर में बटा हुआ है, पेपर वन और पेपर टू। आपका जो पूरा सिलेबस है वो दो पेपर्स में बटा हुआ है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में आपको क्षेत्रीय भाषा, ठीक है, क्षेत्रीय भाषा आप लोकल लैंग्वेज बोल सकते हो या रीजनल लैंग्वेज बोल सकते हो, ठीक है।
क्षेत्रीय भाषा पढ़ होना चाहिए, ठीक है। आपका पेपर वन में क्या है, क्षेत्रीय भाषा, जिसमें आप हिंदी भी रख सकते हैं, ठीक है, खोरठा रख सकते हैं, नागपुरी रख सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे इस तरह लैंग्वेज हैं। आपको जो ठीक लगता है, आप जिस पर कंफर्टेबल है, आप वो लैंग्वेज रख सकते हैं। क्षेत्रीय भाषा के टोटल 100 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, और एक क्वेश्चन तीन नंबर का रहेगा, यानी कि टोटल मार्क्स जो है वो 300 नंबर का है। पेपर वन में आपको 30% लाना कंपलसरी है। अगर ये 30% आप नहीं लाते हैं तो आपका कॉपी आगे चेक नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें आपको 30% लाना ही है, ऐसा नहीं कि 30% ही लाना है, 30% सिर्फ आपको कंपलसरी है कि आप 30% लाएंगे तो आगे आपका कॉपी चेक होगा। लेकिन इसका मार्क्स भी तो जुटेगा, इसका मार्क्स जुटेगा, इसलिए आपको सिर्फ 30% सोच के नहीं पढ़ना है, आपको सोच के पढ़ना है कि मेरा ये 300 नंबर का क्वेश्चन है तो ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आपको इसमें उठाना है, ठीक है। अब आते हैं पेपर टू में। पेपर टू को दो पार्ट में फिर से बांटा गया, पार्ट ए और पार्ट बी में। पार्ट ए में आपको हिंदी पढ़ना है, ठीक है, जिसमें आपको 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का, यानी 150 नंबर का आपका हिंदी रहेगा, ठीक है। और पार्ट बी में जो है वो आपका जीके जीएस आएगा, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी सभी पढ़ना है, ठीक है, साइंस, करंट अफेयर्स, उसके टोटल 25 क्वेश्चंस होंगे, जिसमें एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होगा, 75 मार्क्स का टोटल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको पढ़ना है न्यूमेरिकल एबिलिटी, ठीक है, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि आप बोलिए मैथ्स, ठीक है, आपको क्या पढ़ना है, मैथ्स पढ़ना है, ठीक है। मैथ्स में भी दो पार्ट में ये बढ़ते हैं मैथ्स को, एक अरिथमेटिक और एक एडवांस, ठीक है, ये दो पार्ट में बढ़ते हैं, ठीक है। तो आपको अरिथमेटिक पढ़ना है, एडवांस का सिर्फ एक टॉपिक जो कि मेंसुरेशन होता है, ठीक है, मेंसुरेशन एडवांस का ही टॉपिक है, ठीक है, लेकिन अर्थमेटिक में भी इसको रखा जाता है, ठीक है। तो मेंसुरेशन के भी क्वेश्चंस आपको देखने को इसमें मिलते हैं। तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में एडवांस मैथ नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ और सिर्फ अर्थमेटिक पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें भी टोटल कितने क्वेश्चंस होंगे अर्थमेटिक के, तो 25 क्वेश्चंस होंगे, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होगा, यानी कि 75 मार्क्स का क्या होगा आपका मैथ्स होगा, ठीक है। टोटल अगर हम जोड़ेंगे तो 100 क्वेश्चंस होंगे, एक क्वेश्चन तीन नंबर का, यानी कि 300 नंबर का यहाँ भी आपका होगा। यानी कि टोटल जो आपका एग्जाम है पेपर वन और पेपर टू का, वो तीन तीन सौ नंबर का है, यानी 300 नंबर का पेपर वन क्षेत्रीय भाषा और 300 नंबर का पेपर टू, जिसमें हिंदी, जीके जीएस और न्यूमेरिकल एबिलिटी है, ठीक है। इसमें जो नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, नेगेटिव मार्क्स जो है, ठीक है, वो कितना है, तो वन थर्ड, ठीक है, वन थर्ड, ठीक है, एक बटा तीन। यानी कि अगर एक क्वेश्चन अगर आप करेक्ट करते हो तो आपको तीन मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, थ्री मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप एक क्वेश्चन को रॉन्ग करते हो तो आपका एक नंबर माइनस हो जाएगा, ठीक है, यानी कि आपका नुकसान कितने का हो रहा है, चार नंबर का, ठीक है। ये होता है वन थर्ड, यानी कि अगर आप क्वेश्चन गलत करेंगे तो वो तो तीन नंबर आपको मिलने से रहा, अब तो नहीं मिलने वाला, और ऊपर से एक नंबर और कट जाएगा, यानी कि आपका चार नंबर का क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है। तो नेगेटिव मार्किंग से बचेंगे आप लोग, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं तो आपको मैथ्स पढ़ाता हूं, तो बात करते हैं मैथ्स के सिलेबस की। क्यों? क्योंकि हिंदी के सिलेबस और जो क्षेत्रीय भाषा के सिलेबस हैं वो नोटिफिकेशन जो आया है पीडीएफ में प्रोवाइड किया दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर हम मैथ्स की बात करें तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ बोल दिया कि मुझे न्यूमेरिकल एबिलिटी पढ़ना है, तो बहुत से लोगों को सिलेबस नहीं पता होता है, तो हम आपको सिलेबस बता रहे हैं कि हमारा सिलेबस क्या है। तो सबसे पहले अगर न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें तो टोटल यहाँ पे हम देखा जाए तो 22 टॉपिक्स हैं, ठीक है। क्या क्या है, तो सबसे पहले कैलकुलेशन एंड सिंप्लीफिकेशन, ठीक है। कैलकुलेशन तो खैर ये सिलेबस में नहीं होता, ये पढ़ना पड़ता है क्योंकि पूरा अर्थमेटिक में इसका यूज होता ही है हर जगह पे, ठीक है। तो calculation and simplification, square root cube root, ठीक है। स्क्वायर रूट क्यूब रूट कोई अलग से नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है, वो सिंप्लीफिकेशन के अंदर या सर्ड्स इंडिसेस के अंदर पढ़ा देते हैं या नंबर सिस्टम के अंदर पढ़ाते हैं, ठीक है। हम इसको अलग से पढ़ाएंगे आपको, ठीक है। फिर इंडिसेस एंड सर्ड्स, घातांक और करनी जिसको बोलते हैं, ठीक है। LCM HCF, number system, fraction, fraction से भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। Percentage, profit loss and discount, simple interest, compound interest, ratio and proportion, age problem, mixture alligation, partnership, average, ठीक है, time and work, pipe and cistern, ठीक है। उसके बाद speed time and distance, speed time and distance के अंदर में ही हम लोग ट्रेन पढ़ेंगे और इसी के अंदर हम लोग रेस पढ़ेंगे और फिर आएंगे बोट एंड स्ट्रीम में। फिर स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स बहुत से टीचर्स आपको बताते नहीं होंगे, ठीक है, लेकिन झारखंड का कोई भरोसा नहीं है, ठीक है, झारखंड का कोई भरोसा नहीं, क्योंकि देखिए आपको न्यूमेरिकल एबिलिटी कहाँ तक बोला गया, टेंथ लेवल का, ठीक है। तो टेंथ लेवल में आप स्टैटिस्टिक्स तो पढ़ते हैं, मीन, मीडियन, मोड, ठीक है, माध्य, माध्यक, बहुलक, ये पढ़ते हैं ना, हाँ पढ़ते हैं। तो वहां पर भी आपका क्वेश्चन बन सकता है वहां से भी, क्योंकि झारखंड का भरोसा नहीं है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता, ये भी आप नाइन टेंथ में पढ़ते हैं। प्रायिकता भले ही क्वेश्चन बने या ना बने, लेकिन हमको क्या करना है, पढ़ना है, क्योंकि झारखंड का भरोसा नहीं हो सक कर सकते कहाँ से क्या पूछ दे, ठीक है।
उसका बाद मेंसुरेशन, क्षेत्रमिति, है ना, ज्योमेट्री की बात नहीं कर रहे हैं, अलजेब्रा की बात नहीं कर रहे, ट्रिग्नोमेट्री की बात नहीं कर रहे, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ मेंसुरेशन, ठीक है, जिसमें आपको एरिया से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वृत्त का क्षेत्रफल या फिर इस तरह करके त्रिभुज का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल, इस तरह से छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो मेंसुरेशन भी हम लोग यहाँ पढ़ने वाले हैं। तो टोटल 22 टॉपिक्स हैं। डीआई का क्वेश्चन जो है यहाँ पे नहीं बनता है, और अगर बनेगा भी तो आसान क्वेश्चंस बनते हैं डीआई के, ठीक है, लेकिन अभी तक न्यूमेरिकल एबिलिटी में डीआई का क्वेश्चन नहीं बनता है, ठीक है, तो इसीलिए हम इसमें डीआई को नहीं रखे हैं, ठीक है। बाकी बहुत से लोग परमुटेशन कॉम्बिनेशन भी बोल सकते हैं, तो नहीं, परमुटेशन कॉम्बिनेशन आपका यहाँ से नहीं पूछेगा क्योंकि आपका टेंथ लेवल का सिलेबस है, ठीक है, इस वजह से। तो हमारे टोटल कितने टॉपिक्स हो गए न्यूमेरिकल एबिलिटी में, 22 टॉपिक्स। मेजर टॉपिक्स जो हैं, जो मेन मेन टॉपिक्स हैं उनको हम हाईलाइट करते हैं। सबसे पहले मेन टॉपिक्स है आपका एलसीएम एचसीएफ, इससे क्वेश्चंस बनते ही हैं, ठीक है। एक नंबर सिस्टम यहां से बनेगा आपका क्वेश्चन, परसेंटेज से बनेगा, प्रॉफिट लॉस से बनेगा, simple interest, compound interest, ratio, ठीक है। उसके बाद average, time and work, speed, time and distance, pipe and system, तो सेम ही है सब। ये सब जो है ये मेजर टॉपिक्स हैं, ठीक है, ये सबसे बनते ही हैं ना क्वेश्चन, ठीक है, ये सबसे क्वेश्चन बनेंगे ही। उसके बाद मिक्सचर एलिगेशन का भी कुछ क्वेश्चन बन जाता है। मिक्सचर एलिगेशन एक मेथड है, ठीक है, तो चैप्टर नहीं बोल सकते, एक मेथड है, कहीं भी लग जाता है, परसेंटेज के क्वेश्चन में भी लग जाता है, रेशियो प्रॉफिट लॉस का कुछ क्वेश्चन में लग जाएगा, ठीक है, तो बहुत जगह पे एलिगेशन यूज होता है, तो कहीं से भी बोल सकते हैं, आज आएगा ही क्वेश्चन। पार्टनरशिप का भी पूछ सकते हैं, ये सब मेजर टॉपिक्स हैं, ये सब क्वेश्चन जो है हमेशा पूछा जाता है। फ्रैक्शन से भी पूछा जा सकता है, ठीक है, इंडिसेस एंड सर्ट्स और सिंप्लीफिकेशन से इससे एक क्वेश्चन बन सकता है। तो ये सारे जो टॉपिक्स जो हमने आपको लिखाए हैं सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ठीक है। मेजर टॉपिक्स में कौन कौन से हैं, तो नंबर सिस्टम से आप एलसीएम एचसीएफ से स्टार्ट करिए इधर से, ये सारे मेजर मेजर टॉपिक्स हैं जिससे क्वेश्चन बनते ही हैं, ठीक है। तो ये हमारा सिलेबस है। तो बहुत जल्द जो है आपके लिए झारखंड पुलिस का मैथ्स का क्लास शुरू होने वाला है, ठीक है, झारखंड पुलिस का मैथ्स का क्लास शुरू होने वाला है बहुत जल्द, ठीक है। इस टाइम एंड वर्क में ही बहुत से लोग बोलेंगे सर वेजेस के बारे में नहीं बताएं, तो टाइम एंड वर्क के अंदर में ही हम लोग क्या पढ़ लेंगे, वेजेस भी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आपके टोटल 22 टॉपिक्स न्यूमेरिकल एबिलिटी के हैं। तो बहुत ही जल्द आपको झारखंड पुलिस के लिए, झारखंड पुलिस के लिए मैथ्स की क्लास शुरू होने वाली है, ठीक है। तो जितने भी आपके फ्रेंड्स होंगे, ठीक है, जो मैथ्स की क्लास करना चाहते हैं या कहीं पेड कोर्स लेना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उनको पहले बोलिए कि यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मैथ्स पढ़ाया जाएगा। और ऐसा नहीं कि हम आपको सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा के छोड़ देंगे, ठीक है। बेसिक क्लास चलेगी, ठीक है, अच्छे से रूल्स के साथ पढ़ाएंगे हम लोग, सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करने वाले, रूल्स पढ़ेंगे, क्वेश्चन बनाएंगे, और सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं, प्रीवियस ईयर में जिस तरह के क्वेश्चन बनते हैं उसी के आधार पर हम आपको क्वेश्चन भी करवाएंगे जो दूसरे एग्जाम्स में आए हुए हैं, ठीक है। तो अपने फ्रेंड्स से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए इस वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए इस चैनल के साथ, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक बार लाइक करिएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं तो कर लीजिए, क्योंकि कुछ दिन में ही या हो सकता है कि कल से ही आपका जो झारखंड पुलिस का जो मैथ्स की क्लास है वो शुरू हो जाएगी, ठीक है। और शुरू होगी तो अच्छे से शुरू होगी, ना कि हम सिर्फ प्रैक्टिस करवाएंगे, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब में जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाते हैं, ठीक है। लेकिन हम आपको क्या करेंगे, बेसिक से पढ़ाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिर आज की क्लास को हम लोग यहीं पे क्या करते हैं, समाप्त करते हैं। तो मिलते हैं मैथ्स की क्लास में, तब तक के लिए bye bye and take care.